सर्वेभ्य नमो नमः। प्यारे विद्यार्थियों, रुचिरा भाग तीन की कक्षा आठ के पाठ दस में आप सभी का स्वागत है। आज के पाठ का शीर्षक है नीतिनवनीतम्। नवनीत का अर्थ होता है मक्खन, और नीति तो आप सभी जानते हैं, क्या करना चाहिए। प्रस्तुत पाठ में क्या करना चाहिए ऐसे श्लोकों का संकलन है। इस पाठ को पढ़कर आप क्या-क्या सीखेंगे? Sanskrit भाषा का उच्चारण कैसे किया जाए, पदों का प्रयोग कैसे किया जाए। इस पाठ को पढ़कर आपके नीति युक्त ज्ञान व विवेकशीलता का विकास होगा और कुछ व्याकरणात्मक प्रयोग। तो आइए प्रारंभ करते हैं। प्रस्तुत पाठ मनुस्मृति के कतिपय श्लोकों का संकलन है, जो सदाचार की दृष्टि से अत्यंत महत्वपूर्ण है। यहाँ माता पिता तथा गुरुजनों को आदर और सेवा से प्रसन्न करने के लिए अभिवादनशील मनुष्य को मिलने वाले लाभ की चर्चा की गई है। इसके अतिरिक्त सुख दुख में समान रहना, अंतरात्मा को आनंदित करने वाले कार्य करना तथा इसके विपरीत कार्यों को त्यागना, सम्यक विचारोपरांत तथा सत्य मार्ग का अनुसरण करते हुए कार्य करना आदि शिष्टाचारों का भी उल्लेख किया गया है। तो विद्यार्थियों, आइए शुरू करते हैं इस पाठ को। पहला श्लोक है, अभिवादनशीलस्य नित्यं वृद्धो उपसेविनः चत्वारि तस्य वर्धन्ते आयुर्विद्या यशोबलम। इसका अन्वय क्या होगा? इसका अन्वय होगा अभिवादनशीलस्य नित्य वृद्धोपसेविनः तस्य आयुः विद्या यशः बलम चत्वारि वर्धन्ते। अर्थात जो नित्य अभिवादनशील होते हैं, अर्थात नित्य प्रणाम करते हैं बड़ों को और वृद्धों की सेवा करते हैं, अर्थात वृद्धों का आदर करते हैं, उनका आयु, विद्या, यश और बल ये चारों बढ़ते हैं। आयु आप जानते ही होंगे, आपकी उम्र। विद्या अर्थात आपका ज्ञान, यश अर्थात आपकी कीर्ति और बल आपका सामर्थ्य या शक्ति।
विद्यार्थियों, ये तो निस्संदेह ही सत्य है कि जब आप अपने बड़ों का आदर करते हैं, उनका सम्मान करते हैं, तो आपको उनसे सीखने के लिए भी बहुत कुछ मिलता है। विद्यार्थियों, आइए यहाँ पर कुछ वाक्यों का प्रयोग करते हैं। श्लोक में से मैंने एक शब्द लिया है, नित्यम, अर्थात प्रतिदिन। इसका आप Sanskrit में कैसे प्रयोग कर सकते हैं? सह नित्यम पठति, अर्थात वह प्रतिदिन पढ़ता है। और एक दूसरा शब्द देखिए, यशः, अर्थात कीर्ति। इसका Sanskrit में प्रयोग कैसे किया जा सकता है? तस्यः यशः वर्धते। तस्यः मतलब उसका। कौन सी विभक्ति है यहाँ पर? षष्ठी विभक्ति। षष्ठी विभक्ति एक वचन। अगला श्लोक पढ़ते हैं। यम माता पितरौ क्लेशम सहेते संभवे नृणाम न तस्य निष्कृतिः शक्या कर्तुम वर्षशतैरपि। इसका अन्वय क्या होगा? नृणाम संभवे यम क्लेशम माता पितरौ सहेते तस्य निष्कृतिः वर्षशतैः अपि न कर्तुम शक्या। अर्थात नृणाम का अर्थ होगा मनुष्यों का। नृणः मतलब एक मनुष्य। यहाँ पर षष्ठी विभक्ति बहुवचन है। संभवे मतलब उत्पन्न होने में, अर्थात मनुष्यों के उत्पन्न होने में, उन्हें पैदा करने में, यम क्लेशम, जो क्लेश, जो कष्ट, माता पितरौ, माता और पिता दोनों सहेते सहते हैं, तस्य निष्कृति ही उसका बदला वर्ष शतैर अपि सौ वर्षों में भी न कर्तुम शक्या, नहीं कर सकते हैं। आप समझे होंगे कि मनुष्य को, बालक को उत्पन्न करने में, उसे बड़ा करने में जिन कष्टों को माँ बाप सहते हैं, उसका बदला संतान सौ साल में भी नहीं चुका सकती है। इस श्लोक की नीति क्या होगी कि बच्चों को माता और पिता का आदर करना चाहिए। विद्यार्थियों, आपको भी अपने माता और पिता का सम्मान करना चाहिए और वे अगर आपके लिए कोई भी कार्य करते हैं, उसके लिए आपको हमेशा कृतज्ञ रहना चाहिए। कृतज्ञ मतलब आपको हमेशा उन्हें धन्यवाद कहना चाहिए। इसमें हमने एक शब्द निकाला है जिसको हम Sanskrit में प्रयोग कर कर दिखाएंगे। नृणः अध्ययने समर्थः अस्ति, अर्थात मनुष्य अध्ययन में समर्थ है।
कः अध्ययने समर्थः अस्ति? कौन अध्ययन में समर्थ है? निर्णय। तो इस प्रकार से आप प्रश्नों का भी निर्माण कर सकते हैं। पर अगर इसी में स्त्रीलिंग का प्रयोग हो तो प्रश्नों का प्रयोग कैसे होगा? बालिका अध्ययने समर्थ अस्ति, अर्थात बालिका अध्ययन में समर्थ है। अब इसका प्रश्न का निर्माण कैसे होगा? बालिका क्योंकि स्त्रीलिंग है तो होगा का अध्ययने समर्थः अस्ति। तो अध्ययन में कौन समर्थ है? बालिका। इस प्रकार। आइए अगला श्लोक पढ़ते हैं। तयोर्नित्यं प्रियं कुर्यादाचार्यस्य च सर्वदा तेष्वेव त्रिषु तुष्टेषु तपः सर्वं समाप्यते। इसका अन्वय होगा तयोः आचार्यस्य च सर्वदा प्रियं कुर्यात्, तेषु त्रिषु एव तुष्टेषु सर्वं तपः समाप्यते। विद्यार्थियों, यहाँ पर समाप्यते का अर्थ समाप्त होना ना लें, जबकि इसका अर्थ होगा सार्थक होना। इस श्लोक का अर्थ क्या है? तयोः, तयोः मतलब उन दोनों का। कौन दोनों? माता और पिता का। आचार्यस्य और आचार्य का। च सर्वदा प्रियम कुर्यात्, उनका सर्वदा प्रिय करें। तेषु त्रिषु, उन तीनों के, एव तुष्टेषु, उन तीनों के ही तुष्ट होने पर सर्वम तपः समाप्यते, सारे तप सार्थक हो जाते हैं। अर्थात यदि आप अपने माता पिता और आचार्य का सदा प्रिय करें, उनको प्रिय लगने वाली बात करें, अर्थात उनकी बातें मानें, तो उनके तुष्ट होने पर ही आपके सारे काम सार्थक होते हैं, आप और आगे बढ़ते हैं। तो इसका नवनीत क्या हुआ? इसका नवनीत हुआ कि आप सभी को माता पिता और अध्यापक की बात माननी चाहिए, क्योंकि वे आपके प्रिय के लिए ही कहते हैं, क्योंकि वे आपकी भलाई के लिए ही कहते हैं। अब इसमें हमने दो शब्द निकाले हैं जिनका मैं आपको Sanskrit वाक्य बनाकर बताती हूँ। आप भी अपनी इच्छा से कोई शब्द का चयन कीजिए और वाक्य बनाइए। तो यहाँ पर शब्द है सर्वदा। सर्वदा मतलब सदैव। सह सर्वदा प्रियम वदति। तो यहाँ पर शब्द है प्रियम। इसका शब्द कैसे बनेगा? सह सर्वदा प्रियम वदति, वह सदैव प्रिय बोलता है।
और दूसरा शब्द है तपः। यहाँ पर इसका वाक्य का प्रयोग कैसे होगा? भीष्मः तपः करोति, अर्थात भीष्म तप करता है। अगर इसको प्रश्न में बनाना हो तो किस तरह से बनेगा? कह तपः करोति, कौन तप करता है? तो उत्तर क्या होगा? भीष्मः तपः करोति। आइए अगला श्लोक पढ़ते हैं। विद्यार्थियों, आपके हिसाब से सुख और दुख क्या होता है? आगे के श्लोक में यही बताया गया है कि सुख की क्या परिभाषा है और दुख की क्या परिभाषा है। श्लोक पे कहते हैं, सर्वं परवशं दुखम सर्वमात्मवशं सुखम एतत् विद्यात् समासेन लक्षणं सुख दुखयो। इसका अन्वय होगा, सर्वं परवशं दुखम सर्वम आत्मवशं सुखम एतत् सुख दुखयो समासेन लक्षणं विद्यात्। अर्थात सभी के वश में होना दुख है, यानी कि अगर आप की कोई भी इच्छा किसी के वश में है तो आप दुखी हैं, लेकिन सर्वम आत्मवशम सुखम, अर्थात आप कुछ करना चाहते हैं, आपकी कुछ करने की इच्छा है, वो आपके वश में है, वो सुख है। एतत् सुख दुखयो समासेन लक्षणम विद्यात्। इसे सुख और दुख की समासेन मतलब संक्षिप्त में, इसे सुख दुख का संक्षिप्त में लक्षण के रूप में जानिए। यहाँ पर दो पद लिए गए हैं जिनका हम वाक्यों में प्रयोग करेंगे। पहला है दुख और दूसरा है सुख। तो इसका वाक्य होगा दुखम किम भवति, दुख क्या होता है। और दूसरा वाक्य सुखम किम भवति, सुख क्या होता है। इस प्रकार आप छोटे-छोटे पदों से वाक्य का निर्माण कर सकते हैं। आइए अगला श्लोक पढ़ते हैं। अगला श्लोक कहता है, यत् कर्म कुर्वतोऽस्य स्यात् परितोषोऽन्तरात्मनः तत् प्रयत्नेन कुर्वीत विपरीतं तु वर्जयेत्। इसका अन्वय है, यत् कर्म कुर्वतः अस्य अंतरात्मनः परितोषो स्यात्, अर्थात जिस कार्य को करते हुए अंतरात्मा को परितोष प्राप्त हो, तत्प्रयत्नेन कुर्वीत, उसे प्रयत्नपूर्वक करना चाहिए। विपरीतम तु वर्जयेत, और उससे विपरीत अर्थात जिससे परितोष प्राप्त ना हो उसे वर्जयेत, उसको त्याग देना चाहिए। विद्यार्थियों, आपको इस श्लोक का अर्थ तो समझ में आया होगा, पर इसका अर्थ ये कदापि नहीं है कि आपको पढ़ाई ना करने में परितोष प्राप्त होता हो और आप पढ़ाई करना छोड़ दें। इसका अर्थ ये है, जिस कार्य से आपको भविष्य में शांति प्राप्त होगी, उन्नति प्राप्त होगी, जिस कार्य से आपकी अंतरात्मा प्रसन्न होगी, उस कार्य को करना चाहिए। परंतु जिस कार्य से आपको सुख, शांति, उन्नति की प्राप्ति ना हो, ऐसे काम को छोड़ देना चाहिए। इस श्लोक में हम दो शब्दों को लेते हैं और वाक्य बनाते हैं। पहला शब्द है परितोषः। परितोषः मतलब संतोष। तो इसका वाक्य क्या होगा? परोपकारात परितोषः भवति, अर्थात परोपकार से परितोष होता है, संतोष होता है। और अगला शब्द होगा प्रयत्नेन, प्रयत्न से। तो प्रयत्नेन कार्य सिद्धि भवति, प्रयत्न से कार्य सिद्धि होती है। है ना सरल? इसी तरह से आप छोटे-छोटे वाक्यों का प्रयोग कर सकते हैं। आइए विद्यार्थियों, अगला श्लोक पढ़ते हैं। अगला श्लोक बताता है कि आपको क्या-क्या काम कैसे करना चाहिए। तो श्लोक में लिखते हैं, दृष्टिपूतम न्यसेत पादम, वस्त्रपूतम जलम पिबेत, सत्यपूताम वदेद्वाचम, मनःपूतम समाचरेत। इसका अन्वय होगा, दृष्टिपूतम पादम न्यसेत, दृष्टि को पवित्र कर कर, पूतम मतलब पवित्र करना, दृष्टि को पवित्र कर कर पादम न्यसेत, पैर रखना चाहिए। वस्त्रपूतम जलम पिबेत, अर्थात जल को वस्त्र से छान कर, वस्त्र से पवित्र कर कर पीना चाहिए। सत्यपूताम वाचम वदेत, और वाचम मतलब कि जो शब्द है, जो वाक्य आप प्रयोग कर रहे हैं, उसे सत्य से पवित्र कर कर बोलना चाहिए। मनःपूतम समाचरेत, और मन को पवित्र कर कर आचरण करें। विद्यार्थियों, इसका क्या अर्थ है? इसका अर्थ है कि आप अपने जीवन में जो भी काम करें उसमें आपका मन जो है वो पवित्र होना चाहिए। जब आप किसी चीज़ को देखें तो आपकी दृष्टि में दोष नहीं होना चाहिए, अर्थात आपके मन में दोष नहीं होना चाहिए। और आप जब जल पीते हैं तो कहीं से भी कोई गंदा पानी ना पीकर साफ पानी पीना चाहिए। और जब आप रोड पर चल रहे हों तो आपको मार्ग में चलते समय ये ध्यान रखना चाहिए कि मार्ग में कोई पत्थर या कोई रोड़ा तो नहीं पड़ा है, तो आपकी जो दृष्टि है वो पवित्रता, स्पष्टता से युक्त होनी चाहिए।
यहाँ पर एक शब्द देखिए, मनः। मन तो आप सभी जानते होंगे। इसका एक वाक्य प्रयोग कैसे होगा? मनः शांतम भवेत, मन शांत हो। विद्यार्थियों, आप इसी प्रकार इस पाठ में से सरल सरल शब्दों को लेकर छोटे छोटे वाक्य बनाइए और अपनी अध्यापिका को दिखाइए। आज के इस पाठ में आपने ये पढ़कर ज़रूर जाना कि आपको क्या-क्या करना चाहिए। इसीलिए इस पाठ का नाम नीतिनवनीतम् सार्थक है। आज के पाठ को पढ़कर आप अपने जीवन में कुछ नीतिपरक बातों को शामिल करेंगे, ऐसा मैं सोचती हूँ। धन्यवाद।